दोस्तों, यदि आप Tally प्राइम सॉफ्टवेयर में बेहद आसानी के साथ कार्य करना सीखना चाहते हैं, जीएसटी से रिलेटेड जानकारी लेना चाहते हैं, तो इस संबंध में मेरे चैनल पर जो वीडियो अपलोड है उनको देखकर जानकारी ले सकते हैं, ज्ञान अर्जन कर सकते हैं, सीख सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर आगे अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज हम क्या सीखने चाहेंगे, आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा। दोस्तों आज हम बात करेंगे जीएसटी में ऐसे रेगुलर रजिस्टर्ड जिन्होंने कि QRMP स्कीम को ऑप्ट किया है और QRMP स्कीम को ऑप्ट करने की वजह से वो अपनी GSTR three B return quarterly basis पर फाइल करेंगे, लेकिन पेमेंट उनको मंथली बेसिस पर ही करना है। एक एग्जांपल से समझते हैं। जनवरी टू मार्च 2021 क्वार्टर के लिए हमने QRMP स्कीम ऑप्ट कर ली, तो GSTR three B return तो हम जनवरी टू मार्च क्वार्टर की अप्रैल मंथ में फाइल करेंगे, लेकिन इस क्वार्टर के फर्स्ट दो मंथ जनवरी और फरवरी के लिए हमको पेमेंट करना होगा मंथली बेसिस पर। अब ये जो हम पेमेंट करेंगे तो इसके लिए दोस्तों हमको यहाँ पर आना होगा फर्स्ट और सेकंड मंथ में, और रीजन फॉर चालान में हमको यहाँ पर करना होगा monthly payment for quarterly return, इसको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर जिस भी मंथ के लिए आप यहाँ पर पेमेंट करने आए हैं वो पीरियड में आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर जनवरी कर रखा है, जनवरी टू मार्च क्वार्टर के फर्स्ट मंथ जनवरी के लिए, ठीक है ना। अब जो चालान टाइप है, यानी आपको मंथली जो पेमेंट करना है वहां पर दो ऑप्शन आपको मिलेंगे चालान टाइप में, 35% चालान और चालान ऑन SELF-ASSESSMENT BASIS। तो हम आज बात करेंगे चालान ऑन SELF-ASSESSMENT BASIS यदि हम चालान टाइप में करते हैं तो हम किस तरह से यहाँ पर आकर पेमेंट करेंगे और कब हमको ये पेमेंट करना होगा, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर फोर एग्जाम्पल हैं, यानी चार उदाहरण के माध्यम से हम समझेंगे कि चालान ऑन SELF-ASSESSMENT BASIS यदि हम क्वार्टर के फर्स्ट और सेकंड मंथ के लिए करते हैं तो किस तरह से हमको ये करना है और किस तरह से कब हमको आकर यहाँ पर चालान जनरेट करना होगा। इसके लिए दोस्तों सबसे पहला एग्जाम्पल समझते हैं। इसमें क्या है कि जनवरी मंथ की, यानी जनवरी टू मार्च क्वार्टर है, तो जनवरी पीरियड में यानी जनवरी मंथ में हमने जो भी हमारी LIABILITY है, जो भी ITC, वो हमने यहाँ पर शो करा दी। यहाँ पर जब हम देखते हैं तो आउटवर्ड सप्लाई से हमारी जो LIABILITY बन रही है जनवरी मंथ में वो है ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास रुपये CGST के HEAD में और ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास रुपये SGST के HEAD में। और जनवरी मंथ में जो हमने परचेज आदि की उसके आधार पर हमारी CGST के HEAD में ITC बनी चौदह हज़ार नौ सौ पचास रुपये और इतनी ही ITC हमारी SGST के HEAD में भी बनी। अब SELF-ASSESSMENT हमको इसमें करना होगा, यानी स्वयं हमको यहाँ पर एडजस्टमेंट करना होगा और उसके बाद यदि हमारी कोई LIABILITY ऐसी बचती है जो कि हमें इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करना है तो हमको SELF-ASSESSMENT BASIS में जाकर और चालान बनाना होगा। अब इस जगह हम स्वयं ही असेसमेंट करेंगे, तो इस जगह जब हम देख रहे हैं तो जो हमारी LIABILITY है CGST और SGST के HEAD में ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास, ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास और ITC है चौदह हज़ार नौ सौ पचास और चौदह हज़ार नौ सौ पचास। जब हमने SELF-ASSESSMENT किया है ना, यानी चौदह हज़ार नौ सौ पचास रुपये हमारी ITC है, इसमें से हमने माइनस कर दिया ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास CGST को LIABILITY को, तो यहाँ पर तीन हज़ार रुपये ITC हमारी बच गई, तो हमारी सारी LIABILITY सेट ऑफ हो गई और सेट ऑफ होने के बाद हमारी ITC ही बच गई, तो हमारी कोई LIABILITY नहीं है जिसको कि हमको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करना है। तो इस स्थिति में दोस्तों हमको कोई भी चालान जनरेट नहीं करना होगा। यानी हमने SELF-ASSESSMENT किया और SELF-ASSESSMENT करने के बाद हमारी ITC ज़्यादा थी इस महीने में और LIABILITY कम थी, तो इस वजह से हमारी जो LIABILITY थी वो हमारी ITC से ही सेट ऑफ हो जाएगी, है ना, और हमारी ITC ही बच जाएगी, तो हमको कोई भी चालान जनरेट नहीं करना होगा। लेकिन यदि आपकी RCM के तहत यानी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के तहत कोई LIABILITY बनती है दोस्तों, तो आपको पता है जो भी RCM के तहत हमारी LIABILITY बनती है उसको हम इनपुट टैक्स क्रेडिट से सेट ऑफ नहीं करते हैं, उसको हमें इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से ही पे करना होता है। तो यदि इस स्थिति में क्या हो रहा है कि टैक्स तो कोई नहीं बन रहा है, लेकिन यदि RCM के तहत हमारी कोई LIABILITY है तो हम जाएँगे SELF-ASSESSMENT BASIS में जाएँगे और वहाँ पर हम RCM के लिए payment करेंगे, चालान जनरेट करेंगे, ठीक है ना। तो इस स्थिति में हमको कोई भी चालान जनरेट नहीं करना है क्योंकि RCM के तहत हमारी कोई LIABILITY है नहीं और टैक्स की LIABILITY हमारी कोई बन नहीं रही है, हमने SELF-ASSESSMENT करके देख लिया। ये फर्स्ट सिचुएशन हो गई। अब बात करते हैं सेकंड सिचुएशन की। अब जनवरी पीरियड की ही बात कर रहे हैं। अब जनवरी पीरियड में सेकंड सिचुएशन ये बन रही है कि हमने जो आउटवर्ड सप्लाईज की उसके आधार पर चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये CGST के हेड में और चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये SGST के हेड में हमारी LIABILITY बनी और इनपुट टैक्स क्रेडिट है इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये CGST के हेड में और इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये SGST के हेड में। अब हम इसको करेंगे SELF-ASSESSMENT, यानी मंथली का जो हमारा डेटा है उसके आधार पर हम इसको SELF-ASSESSMENT करेंगे। जब हम SELF-ASSESSMENT यहाँ पर कर रहे हैं तो LIABILITY हमारी चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये है और ITC इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये CGST के हेड में। हमने इनको आपस में एडजस्ट किया तो एडजस्ट करने के बाद परिणाम ये निकल के आया कि तीन हज़ार पचास रुपये की हमारी LIABILITY बच गई CGST के हेड में और इतनी ही हमारी SGST के हेड में भी LIABILITY बन गई। यानी क्या था कि ITC कम थी, LIABILITY ज़्यादा थी, आपस में सेटअप किया है ना, तो चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये LIABILITY में से इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये ITC को माइनस किया तो तीन हज़ार पचास रुपये की हमारी CGST head में LIABILITY आ गई और इतनी ही LIABILITY हमारी SGST के हेड में आ गई। तो क्या हमको इसके लिए चालान जनरेट करना पड़ेगा? नहीं दोस्तों, अभी हमने क्या किया है, सिर्फ जनवरी मंथ का जो हमारा LIABILITY और ITC तो उसको सेटअप किया है, उसके आधार पर यह परिणाम निकल कर आया है कि तीन हज़ार पचास रुपये हमको CGST के हेड में पे करने और तीन हज़ार पचास रुपये SGST के हेड में पे करना है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में अमाउंट है उससे भी हम इसको सेटअप करेंगे। तो GST portal पर जाकर हमने अपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर को देखा तो वहाँ पर छह हज़ार रुपए का अमाउंट CGST के हेड में और छह हज़ार रुपए का अमाउंट SGST के हेड में शो रहा था। अब ये तीन हज़ार पचास रुपए हम यहाँ पर इससे सेटअप करेंगे। तो इससे जब हमने सेटअप किया तो हमारी जो भी LIABILITY बन रही थी जनवरी पीरियड में, वो जो हमारा अमाउंट इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में है उससे सेट ऑफ हो जाएगी।
है ना, क्योंकि 6000 में से 3050 माइनस करेंगे तो हमारी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में ITC बच ही जाएगी, यानी हमारी सारी LIABILITY हमारे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से सेटअप हो जाएगी। तो इस स्थिति में भी दोस्तों हमको कोई भी चालान जनरेट नहीं करना है, यानी हम जिस मंथ की बात कर रहे हैं उस मंथ में अपनी LIABILITY और ITC को सेटअप करेंगे और उसके बाद यदि हमारी LIABILITY बच जाती है तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में जो हमारा अमाउंट है हम उससे भी सेटअप करेंगे और सेटअप करने के बाद हमारी LIABILITY उससे सेटअप हो जाती है तब उस स्थिति में भी हमको कोई भी चालान जनरेट नहीं करना है। कब? जबकि हम PAYMENT के लिए SELF-ASSESSMENT BASIS में जाएंगे तब। लेकिन आरसीएम के तहत मैंने आपको बताया था LIABILITY बनती है तो आप क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से उसको पे करना है, तब आप जाएंगे SELF-ASSESSMENT BASIS में और आप आरसीएम के लिए चालान जनरेट कर लेंगे और उसको पे कर देंगे, ठीक है। ये सेकंड सिचुएशन हो गई। अब बात करते हैं थर्ड सिचुएशन की। अब तीसरी सिचुएशन जो है हमारे सामने इस तरह से है। यहाँ पर क्या है कि जनवरी मंथ की बात कर रहे हैं, है ना, तीसरा उदाहरण है। यहाँ पर आउटवर्ड सप्लाईज जो हमने की जनवरी मंथ में, उसके हिसाब से चौबीस हजार नौ सौ रुपये CGST के HEAD में और चौबीस हजार नौ सौ रुपये SGST के HEAD में हमारी LIABILITY बनी। और ITC देखी तो इक्कीस हजार आठ सौ रुपये CGST के HEAD में और इक्कीस हजार आठ सौ पचास रुपये SGST के HEAD में भी हमारी ITC है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अब हम इसको पहले क्या करेंगे, मंथ में जो भी हमारा डेटा है LIABILITY और ITC को उसको सेटअप करेंगे, असेसमेंट करेंगे सेल्फ, ठीक है। अब जब हमने SELF-ASSESSMENT किया तो यहाँ पर स्थिति वही निकल कर आई कि LIABILITY हमारी तीन हजार पचास रुपए CGST के HEAD में और तीन हजार पचास रुपए SGST के HEAD में हमारी LIABILITY निकल कर आई, कहाँ पर, मंथली SELF-ASSESSMENT के आधार पर, ठीक है। अब हम गए अपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में। जब हम इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में गए तो वहां पर अट्ठाईस सौ पचास रुपए CGST के HEAD में सो रहे थे और अट्ठाईस सौ पचास रुपए SGST के HEAD में सो रहे थे। तो अब हम अपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के अमाउंट से अपनी LIABILITY को सेटअप करेंगे। जब हमने इसको सेटअप किया, यानी LIABILITY तीन हजार पचास रुपए CGST के HEAD में थी और इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में अट्ठाईस सौ पचास रुपए थे, तो तीन हजार पचास रुपए से हमने अट्ठाईस सौ पचास को माइनस किया, है ना, तो दो सौ रुपए की हमारी नेट LIABILITY निकल कर आ गई CGST के HEAD में और इतनी ही SGST के HEAD में। यानी हमने पहले क्या किया, पहले तो जो हमारी ज-, जनवरी मंथ में जो भी LIABILITY और ITC थी उसको सेटअप किया, उसके बाद जो हमारी LIABILITY बनी उसको हमने GST portal पर इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में जो अमाउंट था उससे भी सेटअप कर लिया, तो वो भी हमारी खत्म हो गई। यानी ITC सारी की सारी जनवरी पीरियड की थी वो खत्म हो गई LIABILITY को पे, LIABILITY से एडजस्ट करते समय, और इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में जो अमाउंट था वो भी सारा का सारा खत्म हो गया। अब हमारे पास कोई भी इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं है। अब हमारी जो स्थिति निकल कर आई तो नेट LIABILITY बन गई दो सौ रुपए CGST के HEAD में और दो सौ रुपए SGST के HEAD में। इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट क्रेडिट लेजर का जो अमाउंट था वो भी हमने सेटअप कर लिया। अब दो सौ रुपए हमको CGST के HEAD में पे करने, दो सौ रुपए SGST के HEAD में पे करने। तो क्या हमको इसके लिए चालान जनरेट करना होगा? नहीं, इससे पहले आपको अपना इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर भी देखना होगा, है ना। अब हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर देखा।
GST पोर्टल पर हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर है उसमें हमने देखा तो पाँच सौ रुपये CGST के हेड में अमाउंट शो रहा था और पाँच सौ रुपये SGST के हेड में शो रहा था। तो ये हमारी इससे सेट ऑफ हो जाएगी, यानी इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में पहले से ही हमारा पाँच सौ रुपये है और हमको पे सिर्फ दो सौ रुपये ही करने हैं। तो यदि हमारी एडजस्ट भी कर देंगे तब भी तीन सौ रुपये CGST के हेड में और तीन सौ रुपये SGST हेड के कैश लेजर का अमाउंट बच जाएगा। तो इस स्थिति में भी दोस्तों हमको कोई भी पेमेंट नहीं करना है। कहने का मतलब क्या है कि आपको सबसे पहले क्या करना है, जिस मंथ की आपको पे, पे करना है ना, उस मंथ में आप ITC और LIABILITY को सेटअप कीजिए। उसके बाद आपकी LIABILITY बच जाती है तो आप अपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से सेटअप कीजिए। उसके बाद भी यदि आपकी LIABILITY बन जाती बच जाती है तो आप क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जो आपका अमाउंट है उससे सेटअप करेंगे। और इस स्थिति के बाद भी यदि आपकी कोई LIABILITY नहीं बनती है तो आपको कोई भी पे नहीं करना है टैक्स, यानी आपको कोई भी चालान जनरेट नहीं करना है, लेकिन आरसीएम के तहत बनता है वो तो आपको पे करना ही होगा, ठीक है ना। तो ये तीसरी स्थिति हो गई। अब बात करते हैं चौथी स्थिति की। अब चौथी स्थिति यहाँ पर क्या है कि जो हमने आउटवर्ड सप्लाईज की जनवरी मंथ में, उस आधार पर चौबीस हजार नौ सौ रुपये CGST और चौबीस हजार नौ सौ रुपये SGST में हमारी LIABILITY बनी। ITC कितनी थी, CGST के हेड में इक्कीस हजार आठ सौ पचास रुपये और SGST के हेड में भी इक्कीस हजार आठ सौ पचास रुपये। LIABILITY जनवरी पीरियड में जो हमने SELF-ASSESSMENT किया, सेटअप किया, उसके आधार पर LIABILITY निकल कर आई CGST हेड में तीन हजार पचास रुपये और SGST हेड में भी तीन हजार पचास रुपये निकल कर आई। अब हम गए अपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर को देखने के लिए। इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में अट्ठाईस सौ पचास रुपये CGST के हेड में थे और अट्ठाईस सौ पचास रुपये SGST के हेड में थे। इससे भी हमने अपनी सेटअप कर ली। उसके बाद नेट LIABILITY निकल कर आई हमारी दो सौ रुपये CGST की और दो सौ रुपये SGST की, है ना। अब हमने क्या किया, अपना इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर देखा तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में कोई भी अमाउंट नहीं था। तब इस स्थिति में हमको दो सौ रुपए CGST के हेड में और दो सौ रुपए SGST के हेड में दोस्तों पे करने होंगे। ये है SELF-ASSESSMENT BASIS पर adjustment, SELF-ASSESSMENT, ठीक है ना। तो इस स्थिति में क्या किया हमने, ये चौथी जो सिचुएशन थी उसमें हमने क्या किया, जनवरी पीरियड की जो हमारी LIABILITY ITC थी उसको सेटअप कर लिया, LIABILITY निकल कर आई। फिर हमने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से सेटअप कर लिया, तब भी हमारी नेट LIABILITY दो सौ रुपये CGST और दो सौ रुपये SGST के हेड में आई, लेकिन कैश लेजर में कुछ था नहीं। तो इस स्थिति में क्या होगा, हमारी सारी इनपुट टैक्स क्रेडिट खत्म हो चुकी है, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में कोई अमाउंट है नहीं है, तब हमको दो सौ रुपये CGST के हेड में और दो सौ रुपये SGST के हेड में जाकर पे करना होगा। किस तरह से पे करेंगे वो मैं बताता हूँ, और अभी वीडियो छोड़ना नहीं है, महत्वपूर्ण एक बात और है वो मैं आपको बताऊंगा अभी इसके बाद, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, इस जगह पर आना है। आपकी LIABILITY कितनी लिखी, दो सौ रुपये CGST के हेड में, दो सौ रुपये SGST के हेड में, आपने सबको सेटअप कर लिया। अब हम, अब हमको चालान जनरेट करना होगा। अब हम आएंगे यहाँ पर, आपको पता है यहाँ तक कैसे आना है, क्रिएट चालान में जाएंगे और आप यहाँ पर आ जाएंगे। तो रीजन फॉर चालान में आपको करना है monthly payment for quarterly return, और यहाँ पर जिस भी पीरियड में आपका ये SELF-ASSESSMENT आपने किया वो पीरियड आपको यहाँ ले लेना है। हमारा जनवरी पीरियड है तो जनवरी पीरियड मैंने यहाँ पर कर दिया। और यहाँ पर चालान टाइप में हम करेंगे चालान ऑन SELF-ASSESSMENT BASIS, और इसको करने के बाद हम कर देंगे प्रोसीड। जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे तो प्रोसीड करने के बाद आपके सामने यहाँ पर चालान आपको इस तरह से आएगा। इस जगह आपको चालान जनरेट करना है। यहाँ पर रीजन फॉर चालान में लिखकर आएगा reason Monthly payment for quarterly return self assessed, क्योंकि हमने SELF-ASSESSMENT BASIS को यहाँ पर चुना है और उसी आधार पर हम payment करने जा रहे हैं। तो रीजन में यहाँ पर आ जाएगा सेल्फ असेस, सेल्फ असेस्ड, और इस जगह पर अब हम क्या करेंगे, CGST के HEAD में हमारी दो सौ रुपए की LIABILITY बन रही है तो CGST के HEAD में हम दो सौ रुपए यहाँ पर डाल देंगे और SGST में भी दो सौ रुपए टैक्स के HEAD में डाल देंगे, क्योंकि टैक्स के HEAD में ही हमको ये जमा करना है, है ना, LIABILITY बन रही है सब कुछ सेटअप होने के बाद। तो दो सौ रुपये CGST के HEAD में डाल देंगे, दो सौ रुपये SGST के HEAD में डाल देंगे और यहाँ से जिस तरह से हम चालान जनरेट करते हैं उस तरह से चालान जनरेट कर लेंगे। अब चालान जनरेट करने के बाद दोस्तों ये पैसा आपका कहाँ जाएगा, तो ये जो अमाउंट है दो सौ रुपये CGST HEAD का और दो सौ रुपये SGST का जब आप पे कर देंगे चालान जनरेट करके, तो ये आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में शो होने लगेगा, क्योंकि सेटअप आप अपने यहाँ कर रहे हैं, SELF-ASSESSMENT आप अपने यहाँ कर रहे हैं, पोर्टल पर कुछ नहीं कर रहे हैं, है ना। तो क्या होगा, जो भी दो सौ रुपए CGST और दो सौ रुपए SGST HEAD के हमने पे किए हैं वो हमारे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में शो होने लगेंगे। इसके बाद जनवरी टू मार्च, यानी किसी भी क्वार्टर में आपको फर्स्ट और सेकंड मंथ में ही ये payment करना है, क्योंकि थर्ड मंथ के लिए तो आप रिटर्न फाइल करने जाएँगे GSTR three B, तो जिस तरह से अभी हम GSTR three B file करते थे उसी तरह से वहाँ सारा का सारा अपने आप सेटअप हो जाएगा। अब जब हम जनवरी टू मार्च क्वार्टर की, इसी तरह से फरवरी मंथ में भी यदि हमारी कोई LIABILITY बनती है हम पे करेंगे तो वो भी हमारे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में शो होगी। अब जनवरी टू मार्च क्वार्टर की हम अपनी GSTR three B return जब अप्रैल मंथ में फाइल करने जाएँगे, है ना, तो वहाँ पर यदि इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से हमारी जो भी LIABILITY बनेगी उसको हम अपने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जो हमारा अमाउंट पड़ा हुआ है उसी से हम उसको पे कर देंगे, फिर से हमको चालान जनरेट नहीं करना होगा। तो दोस्तों ये है, अब बताने वाली बात ये थी। तो इस तरह से आप ये SELF-ASSESSMENT कर सकते हैं और ये सही मेथड है। जितनी आपकी रियल बन रही है LIABILITY तो आप पे कीजिए, नहीं बन रही तो मत पीजिए, मत पे कीजिए। थर्टी फाइव परसेंट बन जाएँगे तो आपको पे करना ही करना है थर्टी फाइव परसेंट, चाहे आपकी LIABILITY बने या ना बने। तो मेरे हिसाब से तो आप SELF-ASSESSMENT में जाएँ तो ही ठीक है, लेकिन इसके लिए आपको जानकारी होनी चाहिए। अब मैं जो आपको बात बताने जा रहा हूँ वो ये है कि यहाँ पर जो मैंने एग्जाम्पल लिया है वो सिर्फ CGST और SGST में ही LIABILITY दिखाई है और CGST और SGST के HEAD में ही ITC दिखाई है। तो ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है। लेकिन दोस्तों यदि ऐसी स्थिति बनती है कि आपकी LIABILITY तो IGST HEAD की है और LIABILITY IGST HEAD की है और ITC आपकी CGST और SGST HEAD की है, या इसके विपरीत भी हो सकता है कि जो आपकी ITC है वो तो IGST HEAD में, ITC आपकी IGST HEAD में और CGST में भी है और SGST में भी है, लेकिन LIABILITY सिर्फ CGST और SGST की है, तो आपको SELF-ASSESSMENT करने में दिक्कत आएगी, है ना, क्योंकि इसमें आपको रूल है, रूल के अनुसार आपको फॉलो करना होगा और तब आपको निकालनी होगी किस तरह से आप LIABILITY निकालेंगे। तो दोस्तों ये काम थोड़ा सा कठिन है SELF-ASSESSMENT BASIS में कार्य करने के लिए, है ना। तो आपको इसके लिए दोस्तों मेरी एक वीडियो है जिसमें मैंने आपको बताया है कि यदि आपकी LIABILITY किसी और HEAD में है, ITC किसी और HEAD में है, तो आप किस तरह से उसको आपस में सेटअप कर सकते हैं, सेटअप करने का रूल क्या है, है ना। तो वो मैंने एक वीडियो बना रखी है अपने चैनल पर, उस वीडियो को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा उस वीडियो की, तो उस पर क्लिक करके आप बहुत ही आसानी से समझ पाएँगे कि LIABILITY किसी और HEAD में है, ITC किसी और HEAD में है, तो आपको किस तरह से adjustment करना है।
और वीडियो की जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं इसके लास्ट में भी आपको थंबनेल मिल जाएगा उस वीडियो का, जिसमें कि मैंने सेटअप करना बताया है, किसी अलग HEAD में आपकी ITC है, किसी अलग HEAD में आपकी LIABILITY है, है ना। तो उसकी वीडियो आपको इस वीडियो के लास्ट में थंबनेल मिल जाएगा उस वीडियो का, उस पर भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और फिर आप बड़ी आसानी से जान जाएंगे कि यदि आपके सामने ऐसी स्थिति बनती है कि ITC किसी HEAD की है, LIABILITY किसी HEAD की है, तो किस तरह से आप सेटअप करेंगे और कैसे SELF-ASSESSMENT करके रियल आप निकाल पाएंगे कि आपकी LIABILITY बन रही है या नहीं बन रही है, बन रही है तो किस HEAD में बन रही है और कितनी बन रही है, फिर आप उसको पे कर पाएंगे। तो दोस्तों आशा है कि आज का टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।